हेलो दोस्तों, jharkhandtalk में आपका स्वागत है। झारखंड करंट न्यूज़ में आज हम बात करेंगे आर्चरी वर्ल्ड कप यानी कि तीरंदाजी विश्व कप के बारे में, जिसका आयोजन पेरिस में 21 जून 2021 से 27 जून 2021 तक यानी कि कल तक किया गया था। इसमें झारखंड की तीन आर्चरी प्लेयर कोमालिका बारी, अंकिता भगत और सबसे इम्पोर्टेंट दीपिका कुमारी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए भारत को तीन गोल्ड दिलाए। सबसे पहले मैं आप लोगों को ट्विटर में वर्ल्ड आर्चरी के द्वारा किए गए ट्वीट्स दिखाता हूँ। ये पहला ट्वीट है, इसमें लिखा है India wins recurve women's team gold at Paris 2021। और ये दूसरा ट्वीट है, इसमें लिखा है India wins recurve mixed team gold at Paris 21। और ये तीसरा ट्वीट है, इसमें लिखा है Deepika Kumari takes gold in Paris. तो इस तरह एक दिन में भारत ने आर्चरी वर्ल्ड कप में तीन गोल्ड मेडल हासिल किए और इस मेडल को भारत के नाम करने में झारखंड की तीन आर्चरी प्लेयर और अतनु दास जो दीपिका कुमारी के पति भी हैं, इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा। हमारे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी ट्वीट किया और ट्वीट कर दीपिका कुमारी और अतनु दास को शुभकामनाएं दी हैं। तो पेरिस में हो रहे आर्चरी वर्ल्ड कप के स्टेज थ्री के टूर्नामेंट में भारत ने रविवार यानी कल तीन गोल्ड मेडल जीते और इस टूर्नामेंट में अब भारत के नाम चार गोल्ड मेडल हो गए हैं। दीपिका कुमारी ने एक दिन में ही देश को तीन गोल्ड मेडल दिलाए। पहले दीपिका के नेतृत्व में भारतीय महिला रिकर्व टीम ने गोल्ड जीता और इसके बाद दीपिका ने अपने पति अतनु दास के साथ मिलकर मिक्स्ड इवेंट में गोल्ड जीता और फिर उन्होंने इंडिविजुअल इवेंट में भी गोल्ड जीता। इस तरह दीपिका ने देश को तीन गोल्ड दिलाए। तो भारतीय महिला रिकर्व टीम ने टीम इवेंट में मैक्सिको को पाँच एक के साथ आसानी से हरा दिया था और इसमें भारत की टीम में झारखंड की दीपिका कुमारी के अलावा झारखंड के ही तीरंदाज कोमलिका बारी और अंकिता भगत भी शामिल थी। ये तीनों ही टाटा आर्चरी एकेडमी की खिलाड़ी हैं और हाल ही में हुए ओलंपिक क्वालिफायर मुकाबले में ये टीम कोलंबिया से हार गई थी, लेकिन इन्होंने वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। और अतनु दास और दीपिका कुमारी ने पहली बार एक साथ पति-पत्नी के रूप में किसी इवेंट में फाइनल जीता और इन्होंने वर्ल्ड कप के मिक्स्ड इवेंट में नीदरलैंड के जेन वान डेन बर्ग और गैब्रियला सोलेसर को पाँच तीन से हराया। और इसके अलावा दीपिका कुमारी ने व्यक्तिगत इवेंट यानी कि इंडिविजुअल इवेंट में भी रूस की एलिना आसिपोवा को छः जीरो से हराकर देश को गोल्ड मेडल दिलाया। यहाँ आप इसको लेकर एस ए आई यानी कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ट्वीट देख सकते हैं। इसमें उन्होंने कहा है it's a hattrick for Tokyo 2020 bound archer Deepika Kumari as she wins at the women's individual recurve at the archery world cup stage three in Paris. तो एक दिन में तीन गोल्ड जीतने वाली दीपिका कुमारी से इसी साल जुलाई 23 से 8 अगस्त 2021 तक होने वाले टोक्यो ओलंपिक्स में भी अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद की जा रही है।
और इसके अलावा आपको बता दूं कि इस वर्ल्ड कप में अभिषेक वर्मा ने इंडिविजुअल इवेंट में शनिवार को एक गोल्ड जीता था और इसी को मिलाकर भारत को कुल चार गोल्ड मिले हैं। अभिषेक वर्मा ने कंपाउंड राउंड में अमेरिका के क्रिस स्कोप, जिसकी वर्ल्ड रैंकिंग फाइव है, उसे हराया और गोल्ड मेडल देश के नाम किया। अभिषेक वर्मा का वर्ल्ड कप में यह दूसरा इंडिविजुअल गोल्ड है। इससे पहले उन्होंने 2015 के वर्ल्ड कप स्टेज थ्री में कंपाउंड राउंड में ही गोल्ड मेडल जीता था। तो ये वीडियो था आर्चरी वर्ल्ड कप के इवेंट को लेकर। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला। आगे इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें देख लेते हैं। तो वर्तमान में भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष हैं अर्जुन मुंडा और दीपिका कुमारी को 2012 में अर्जुना अवार्ड दिया गया था और 2016 में इन्हें पद्मश्री भी दिया गया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही झारखंड से जुड़े अपडेट्स पाने के लिए jharkhandtalk चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझसे इन सोशल मीडियाज़ पर जुड़ सकते हैं या मुझे इस मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। Thank you so much. जोहार।